हेलो भाइयों, कैसे हो? तो आज हम बात करेंगे सुनील गावस्कर की, जिन्होंने पहले टेस्ट में इंडिया की हार पर रिएक्ट करते हुए कहा, रीजंस are straight forward कि आपने यहाँ कोई प्रैक्टिस मैच नहीं खेला। अगर आप सीधे टेस्ट मैच खेलोगे तो ये काम नहीं करेगा। हाँ, आपने इंडिया ए टीम भेजी, पर आपको यहाँ आने के बाद प्रैक्टिस मैचेस खेलने की जरूरत है। Intra squad is a joke, क्योंकि आपका कोई फास्ट बॉलर अपने ही बैट्समैन को बहुत फास्ट बॉलिंग नहीं डालेगा इस डर से कि कहीं बैट्समैन इंजर्ड ना हो जाए। सुनील गावस्कर का ये कहना है कि टीम इंडिया को साउथ अफ्रीका ए टीम के साथ प्रैक्टिस मैच खेलना चाहिए था। इसी के साथ Michael Vaughan ने भी टीम इंडिया की हार पर रिएक्ट किया और उन्होंने तो इंडिया को मोस्ट अंडर अचीविंग टीम भी कह दिया। वॉन ने कहा, they haven't won much in recent times. I think India is one of the most under achieving sports team in the world. They don't win anything. When was the last time they won something? They won here in Australia twice, which was magnificent. But the last few World Cups been nowhere. T20 World Cup nowhere. Then you go to South Africa, a team which is useful in test matches and produce a performance like this. Look, they are a good team. They have got plenty of talent. But I just think with all the talent and resources they have, I just don't think they win anything. तो चलो अब आगे बढ़ते हैं और अब आपको एक अच्छी अपडेट बताता हूँ। तो दूसरे टेस्ट मैच में रविंद्र जडेजा खेल सकते हैं। लेटेस्ट अपडेट आई है कि जडेजा की बैक इंजरी काफ़ी कम हो गई है। पहले टेस्ट के तीसरे दिन उन्होंने प्रैक्टिस भी की थी और फिटनेस भी की थी और उस दौरान वो ठीक भी दिख रहे थे और मुकेश कुमार के साथ उन्होंने 20 मिनट बॉलिंग प्रैक्टिस भी की। तो अगर जडेजा सेकंड टेस्ट मैच खेलते हैं तो टीम इंडिया की स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। और इतना ही नहीं, सेकंड टेस्ट मैच के लिए आवेश खान को भी टीम इंडिया के स्क्वाड में ऐड किया गया है। मतलब हो सकता है कि फास्ट बॉलिंग में भी चेंजेस देखने को मिले। तो देखते हैं अब आगे क्या होता है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप रैंकिंग की। कल मैंने आपको बताया था कि टीम इंडिया पांचवी पोजीशन पर स्लिप हो गई है, लेकिन पहले टेस्ट में स्लो ओवर रेट की वजह से टीम इंडिया के दो पॉइंट्स और कम हो गए हैं। पहले 16 पॉइंट्स थे, लेकिन अब सिर्फ 14 पॉइंट्स होने की वजह से टीम इंडिया सिक्स पोजीशन पर स्लिप हो गई है। टीम इंडिया ने पहले मैच में दो ओवर्स कम फेंके थे, इसीलिए इंडिया की पाँच परसेंट पर ओवर के हिसाब से दस परसेंट मैच फी काटी गई। अब बात करते हैं Australia versus Pakistan boxing day test match की, जिसमें ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान को 79 रनों से हरा दिया है। और इसी के साथ पाकिस्तान ने पिछले 28 सालों में ऑस्ट्रेलिया में एक भी टेस्ट मैच नहीं जीता। जीतना तो दूर की बात, लेकिन अभी तक एक मैच भी ड्रॉ नहीं कर सका पाकिस्तान। इस दौरान ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान को 16 कॉन्जिक्यूटिव मैच में हराया है। इस मैच के हीरो थे पैट कमिंस, जिन्होंने पूरे मैच में 10 विकेट्स लिए। कमिंस की बात करें तो 2023 उनके लिए सबसे बेस्ट साल रहा है, क्योंकि उन्होंने as a captain world cup जीत लिया, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप जीत ली, एशेज भी रिटर्न कर ली, आईपीएल में भी उनको 20 करोड़ से ज्यादा मिल गए, बॉक्सिंग डे टेस्ट मैच भी जीत लिया और उसमें भी उनको मैन ऑफ the match मिल गया। मतलब और क्या चाहिए एक क्रिकेटर को। खैर, पर पाकिस्तान की इस हार के बाद टीम इंडिया अकेली ऐसी एशियन टीम है जिसने ऑस्ट्रेलिया में टेस्ट सीरीज जीती है। तो अब हम बात करते हैं एम एस धोनी की। तो क्या धोनी को Pakistani Food बहुत पसंद है? जी हाँ, सोशल मीडिया पर धोनी का एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें धोनी किसी को बता रहे हैं, you should go to Pakistan once for the food. उस पर वो लड़का कहता है, I am not going there even if you suggest good food, I love food but I won't go there.
Should go to Pakistan once for the food.
Um, I'm not going. Even though you suggest good food, I love food.
Sign कर दो काफी है। Very good food.
I love food, but I will not go there.
इस वीडियो से तो यही लगता है कि धोनी को पाकिस्तानी फ़ूड बहुत अच्छा लगता है, इसलिए वो उस लड़के को भी सजेस्ट कर रहे थे। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही, मिलती है नेक्स्ट वीडियो में।